जापान चेन्नई में स्थित भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री में निहोन्शु के लिए गी टैग दाखिल करना चाहता है। यह क्या है? ए फल, बी हस्तशिल्प, सी मिठाई, डी मादक पेय। उत्तर डी। जापान एक मादक पेय निहोन्शु के लिए जीआई टैग चाहता है। यह पहली बार है जब जापान ने किसी उत्पाद हेतु चेन्नई में स्थित भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री में टैग के लिए आवेदन किया है। जापान में निहोन्शु को एक विशेष और मूल्यवान पेय के रूप में माना जाता है, जो चावल को किण्वित करने के लिए पैरेलल मल्टीपल फर्मेंटेशन मेथड का उपयोग करता है। लोग पारंपरिक रूप से त्योहारों, शादियों या अंत्येष्टि जैसे विशेष अवसरों पर निहोन्शु पीते हैं, लेकिन इसका सेवन दैनिक आधार पर भी किया जाता है। इस प्रकार यह जापानी जीवन शैली और संस्कृति का एक अभिन्न अंग है। निहोन्शु बनाने के लिए तीन मुख्य कच्चे माल, चावल, कोजिकिन, एक प्रकार का कवक बीजाणु और पानी की आवश्यकता होती है। एक भौगोलिक संकेत जीआई उन उत्पादों पर उपयोग किया जाने वाला एक संकेत है जिनकी एक विशिष्ट भौगोलिक उत्पत्ति होती है और जो उस मूल के कारण गुण या प्रतिष्ठा रखते हैं। भौगोलिक संकेत जीआई टैग का मूल उद्देश्य दूसरों द्वारा किसी पंजीकृत भौगोलिक संकेत के अनधिकृत उपयोग को रोकना है। जीआई टैग भौगोलिक संकेतक पंजीकरण और संरक्षण अधिनियम 1999 के अनुसार प्रदान किए जाते हैं। यह भौगोलिक संकेतक रजिस्ट्री द्वारा उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत जारी होता है। हाल ही में समाचारों में रहा Siamspinops garoensis निम्नलिखित में से किस प्रजाति से संबंधित है? ए सांप, बी छिपकली, सी मकड़ी, डी चींटी। उत्तर सी Siamspinops garoensis को मेघालय की गारो पहाड़ियों में देखा गया था।
जो कि जीनस Siamspinops से संबंधित है। यह पहाड़ियों पर चट्टानों की दरारों में रहती है। Jumping spiders, genus Salticidae. Dot एक। अफ्राफ्लेसिला मियाजलोरेंसिस, अफ्राफ्लेसिया मायाजलरेसिस, राजस्थान के थार रेगिस्तान में खोजी गई है। यह मकड़ी सूखे पत्तों के ब्लेड के बीच रहती है। दो। अफ्राफ्लेसिला कुरिचियाडेंसिस मकड़ी वायनाड वन्यजीव अभयारण्य के नम पर्णपाती कुरिचियाड वन श्रृंखला में पाई गई है। फिलोपोनेला रोस्ट्रालिस, इसमें विष ग्रंथि का अभाव होता है और यह पंख वाले मकड़ियों ओलोबोरिडे के परिवार से संबंधित है। यह पत्तियों के नीचे एक विशेष प्रकार का जाला बनाती है तथा अपने क्रिबेलम से उत्पन्न ऊनी रेशम की सहायता से शिकार को वश में करती है। Spiny legged spider, genus Oxyopidae, Athirappilly झरने के पास और कालीकट विश्वविद्यालय परिसर में थंबूर मुझी तितली उद्यान से दो प्रजातियों की खोज की गई थी। एक। ऑक्सियोप्स पीठम, पीला शरीर। दो। ऑक्सियोप्स थंबुरमुझेंसिस। निम्नलिखित में से कौन ग्लोबल पोलियो उन्मूलन पहल जीपीईआई के लिए भागीदारों के समूह से संबंधित है? एक। गवी गवी। दो। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष। तीन। US Centre for Disease Control and Prevention. चार। बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही विकल्प विकल्पों का चयन कीजिए। ए एक, दो और चार, बी दो और तीन, सी दो, तीन और चार, डी एक, दो, तीन और चार। उत्तर डी। विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन डब्ल्यूएचएस बर्लिन, जर्मनी में प्रतिवर्ष आयोजित होने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य सम्मेलन है। यह पहली बार है जब विश्व स्वास्थ्य संगठन ने वैश्विक स्वास्थ्य सम्मेलन की सह मेजबानी की है। उद्घाटन समारोह का प्रमुख विषय वैश्विक स्वास्थ्य को एक नए स्तर पर ले जाना, वैज्ञानिक विषयों और विज्ञान, राजनीति और समाज के बीच आदान प्रदान की आवश्यकता पर बल देना। इस साल का शिखर सम्मेलन एक महामारी संधि, पोलियो उन्मूलन, डिजिटल स्वास्थ्य और सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज पर केंद्रित है। विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन में पोलियो उन्मूलन के लिए वैश्विक नेताओं ने 2.54 बिलियन डॉलर दान करने की प्रतिबद्धता तय की।
पोलियो या पोलियोमाइलाइटिस एक अक्षम करने वाली और संभावित रूप से घातक बीमारी है। यह पोलियो वायरस के कारण होता है, जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है और व्यक्ति की रीढ़ की हड्डी को संक्रमित कर सकता है, जिससे लकवा शरीर के कुछ हिस्सों को हिला नहीं सकता, हो सकता है। पोलियो का कोई इलाज नहीं है, लेकिन इसे सुरक्षित और प्रभावी टीकाकरण से रोका जा सकता है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान पोलियो के प्रकोप के लिए दो स्थानिक देश हैं। वैश्विक पोलियो उन्मूलन पहल छह भागीदारों के साथ राष्ट्रीय सरकारों के नेतृत्व में एक सार्वजनिक निजी भागीदारी है। एक, रोटरी इंटरनेशनल। दो, विश्व स्वास्थ्य संगठन हू। तीन, US Center for Disease Control and Prevention CDC. चार, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ। पाँच, बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन और छह, गावी वैक्सीन अलायंस। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, प्रधानमंत्री ने कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्रों का शुभारंभ किया। दो, भारत विश्व में उर्वरक का सबसे बड़ा उपभोक्ता देश है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए. केवल एक, बी. केवल दो, सी. एक और दो दोनों, डी. उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर डी। प्रधानमंत्री ने नई दिल्ली स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री ने रसायन और उर्वरक मंत्रालय के तहत 600 प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्रों PMKSK का भी उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री भारतीय जन उर्वरक परियोजना, एक राष्ट्रिक उर्वरक का भी शुभारंभ किया। आयोजन के दौरान प्रधानमंत्री ने उर्वरक पर एक ई पत्रिका इंडियन एज का भी शुभारंभ किया। भारत चीन के बाद दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा उर्वरक खपत वाला देश है तथा चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। International Association of Horticulture Producers AIPH के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, AIPH दुनिया भर में सजावटी पेड़, पौधों और फूलों की बढ़ती मांग को प्रोत्साहित करता है।
दो, हैदराबाद को AIPH द्वारा वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर सी। वर्ष 1948 में द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद तनावपूर्ण संबंधों के बीच पश्चिमी यूरोप के राष्ट्रीय उत्पादक संघों के प्रतिनिधियों का एक समूह ज्यूरिख में International Association of Horticulture Producers AIPH बनाने के लिए एक साथ आया। इसका उद्देश्य फूल, पौधे और भूनिर्माण सेवाओं को एक वैश्विक एजेंडे में शामिल करना है, जिसका लक्ष्य निम्नलिखित है। एक, दुनिया भर में सजावटी पेड़ों, पौधों और फूलों की मांग को बढ़ावा देना। दो, उद्योग के हितों की रक्षा करना और उन्हें बढ़ावा देना। तीन, उद्योग की जानकारी और ज्ञान के आदान प्रदान के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय केंद्र बनना। चार, आभूषण उत्पादन में सर्वोत्तम तरीकों का नेतृत्व करना। पाँच, राष्ट्रीय उत्पादक संघों को मजबूत करना। हैदराबाद सिटी ने world green city award 2022 living green for economic recovery and inclusive growth श्रेणी में प्राप्त किया है, जिसका आयोजन दक्षिण कोरिया के जेजू में किया गया था।